हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 5 मार्च। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 5 मार्च 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो अगर पसंद आएगी तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना। इस वीडियो में हम लोग क्विकली रिवीजन करेंगे कल के Current Affairs का, फिर हम लोग 10 क्वेश्चंस पढ़ेंगे आज के दिन से जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट होंगे सबसे ज़्यादा डिटेल के साथ, और रिवीजन पॉइंट्स भी मैं आपको बताऊंगा खूब। इसके अलावा इसी सेगमेंट में हम लोग 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी के, के प्रश्नों को देखेंगे और आखिरी सेगमेंट होगा आज का सवाल। तो चलिए शुरू करते हैं कल के क्विकली रिवीजन से। कल हम लोगों ने पढ़ा कि विश्व वन्यजीव दिवस 3 मार्च को मनाया जाता है और अडानी ग्रुप पर हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई थी उसकी जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट ने 5 सदस्यों की एक विशेषज्ञ समिति का गठन किया है, जिसकी अध्यक्षता सौंपी है ए एम सप्रे को। और 3 राज्यों में विधानसभा जो चुनाव हुए थे, नागालैंड, त्रिपुरा और मेघालय, यहाँ पर रिजल्ट्स आ गए हैं। मुख्यमंत्री वही वही रहेंगे, रिपीट हुए हैं तो कोई चेंजेस नहीं हुआ है। आप लोग कल की वीडियो देखेंगे तो ज़्यादा डिटेल आपको मिलेगी। एशियाई शतरंज महासंघ ने player of the year D Gukesh को चुना है। डी गुकेश वही हैं जो भारत के सबसे युवा ग्रैंड मास्टर हैं। और सशस्त्र सीमा बल के नए महानिदेशक रश्मि शुक्ला जी को बनाया गया है। और स्पेस एक्स का क्रू 6 मिशन लॉन्च किया गया स्पेस एक्स के द्वारा। ये नासा के लिए मिशन था, स्पेस एक्स ने लॉन्च किया। इसके तहत 4 अंतरिक्ष यात्रियों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पर भेजा गया है। और स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय को पोर्टर पुरस्कार 2023 प्राप्त किया गया, प्रदान किया गया है। वो वान थुओंग ये वियतनाम के नए प्रेसिडेंट बन गए हैं। और शशिधर जगदीशन जो कि एचडीएफसी बैंक के एमडी और सीईओ हैं, इनको BS banker of the year का अवार्ड मिला है। और अभी हाल ही में असम में पहला बोडोलैंड अंतर्राष्ट्रीय ज्ञान महोत्सव आयोजित हुआ। ये टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया रिवीजन। अब आज की Current Affairs. तो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में आर एम जीरो हार्म इस थीम के साथ 4 मार्च को कौन सा दिवस मनाया गया? तो R M zero harm theme के साथ 4 मार्च को मनाया गया राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस। 4 मार्च को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस, नेशनल सिक्योरिटी डे। दोस्तों हमारी सिक्योरिटी में, भारत के नागरिकों की सिक्योरिटी में जो भी फोर्सेस लगी हुई हैं, जो भी अर्धसैनिक बल हैं, जिस भी प्रकार की जो पुलिस है, इन सब के लिए ये दिन एक डेडिकेट किया गया है। इसमें police, paramilitary forces, guards, commando, सेना के अधिकारी, ये सभी लोग शामिल हैं। तो इनके लिए एक दिन ये डेडिकेट किया गया है। इसकी थीम इस बार की रखी गई है आर एम जीरो हार्म। इस दिवस को मनाए जाने की शुरुआत 1971 से हुई है, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस। मार्च महीने के अभी तक के महत्वपूर्ण दिवस का रिवीजन कर लीजिए। 1 मार्च को 2 महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए, शून्य भेदभाव दिवस, विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस। 3 मार्च को विश्व जन वन्यजीव दिवस और 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया गया।
अगला क्वेश्चन, हाल ही में जारी प्राइम इंटरनेशनल रेजिडेंशियल इंडेक्स में मुंबई किस स्थान पर है? तो दोस्तों अभी नाइट फ्रैंक के द्वारा ये एक रिपोर्ट जारी की गई है, एक इंडेक्स जारी की गई है और इसमें बताया गया है दुनिया के सबसे महंगे शहर या जहां पर रहना सबसे ज़्यादा महंगा है, रेजिडेंशियल के मामले में सबसे ज़्यादा महंगी, सबसे ज़्यादा कॉस्टली सिटी है, वो कौन-कौन सी। तो दुनिया में अगर बा, बात किया जाए तो आप बताएंगे कि मोनाको जो है, मोनाको मोनाको जो है ये सबसे महंगी सिटी है और मुंबई जो कि भारत में सबसे महंगी सिटी है इसका स्थान आता है ओवरऑल सैंतीसवां। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे बिजनेस स्टैंडर्ड का, और इसमें कहा गया है Mumbai jumps to thirty seventh place globally in the price growth in luxury housing. इससे पहले पंचानवे में छियानवे नंबर पर रहा करता था और यहाँ पर ये आ गया है सैंतीसवें नंबर पर। फिलहाल नाइट फ्रैंक के द्वारा जारी की गई है रिपोर्ट, ये पूछा जाता है कि कौन जारी करता है। नाइट फ्रैंक की ये प्राइम इंटरनेशनल रेजिडेंशियल इंडेक्स था जिसके तहत इसने द वेल्थ रिपोर्ट जारी की और इसमें दुनिया के सबसे महंगे शहरों के बारे में बताया कि कहाँ पर अगर आप एक मिलियन डॉलर आपके पास है तो उसको खर्च करते हो तो कहाँ पर कितनी ज़मीन आपको मिल जाएगी रहने के लिए। तो दुनिया में सबसे ज़्यादा महंगा है मोनाको, जहां पर अगर आपके पास एक मिलियन डॉलर है तो केवल और केवल सत्रह स्क्वायर मीटर आपको ज़मीन मिलेगी। हांगकांग में इक्कीस स्क्वायर मीटर और वहीं न्यूयॉर्क में तैंतीस स्क्वायर मीटर मिल जाएगी ज़मीन आपको। तो हांगकांग दूसरे पर और न्यूयॉर्क है तीसरे पर। भारत में टॉप थ्री की अगर बात करें तो मुंबई है टॉप पर सबसे महंगे शहरों के मामले में, सैंतीसवें नंबर पर ओवरऑल रैंकिंग है। दूसरे पर दूसरी सबसे महंगी सिटी भारत की है बेंगलुरु, जिसकी ओवरऑल रैंकिंग है तिरसठवीं। और तीसरी सबसे महंगी सिटी है भारत की नई दिल्ली, जिसकी ओवरऑल रैंकिंग है सतहत्तरवीं। क्लियर है बिल्कुल। अब पिछले दिनों में जो भी आए थे, पिछले दिनों क्या पिछला साल का ही मैं रिवाइज करा देता हूँ, ठीक उसी प्रकार से जैसे कुछ दिनों पहले मैं आपका कराया करता था रिवीजन, और काफ़ी दिन हो गए हैं, रिवीजन कराऊंगा फिर से। लास्ट से शुरू करते हैं, है ना, ऊपर वाली रैंकिंग से जहां पर भारत की सबसे खराब पोजीशन है। एक सौ अस्सीवें स्थान पर है पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में, जो कि येल यूनिवर्सिटी ने भारत का, भारत के लिए जारी किया था। इसके बाद प्रेस फ्रीडम इंडेक्स आता है जिसमें भारत है एक सौ पचासवें स्थान पर। अगर आप नोट कर सको तो नोट करते जाना, ठीक है, या फिर वीडियो को थोड़ा सा पीछे करके दोबारा से धीरे धीरे करके सुन लेना और नोट डाउन जरूर कर लेना इसी क्रम में, इसी सीरियल में, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर एक सौ छत्तीसवें रैंक पर हम लोग हैं विश्व खुशहाली सूचकांक में, ठीक है, हैप्पीनेस इंडेक्स में। और इसके बाद एक सौ पैंतीसवें स्थान पर दो रैंक में भारत की रैंक है। पहली रैंक तो ये है ग्लोबल जेंडर गैप में और दूसरा शांति सूचकांक में, वैश्विक शांति सूचकांक में। तो जितना जेंडर गैप उतना ही शांति सूचकांक, ठीक है, एक सौ पैंतीसवां। फिर आ जाओ नीचे एक सौ बत्तीसवें स्थान पर हम लोग हैं किसमें, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स में, यूनाइटेड नेशन के ह्यूमन डेवलपमेंट यानी मानव विकास सूचकांक में ये क्वेश्चन अभी पूछा गया था kvs एग्जाम में। इसके अलावा हम लोग एक सौ स्थान पर, वन ट्वेंटी पोजीशन पर हैं। किसमें? यूनाइटेड नेशन का ये भी है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, यानी कि सतत विकास लक्ष्य में ये रिपोर्ट है, ठीक है, इसमें है। इसके अलावा ग्लोबल हंगर इंडेक्स आता है, 107वें स्थान पर है वैश्विक भूख सूचकांक में, ये इंपॉर्टेंट है। कंपटीशन परसेप्शन इंडेक्स, इसमें हम लोग हैं पचासीवें स्थान पर, और पचासीवें स्थान पर ही एक और जगह पे है, किसमें? हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में। तो पासपोर्ट इंडेक्स और क्या करप्शन परसेप्शन इंडेक्स दोनों में पचासवें स्थान पर। इसके अलावा दोस्तों इकसठवां स्थान आता है, इकसठवें पोजीशन पर है नेटवर्क रेडीनेस इंडेक्स, इंडेक्स में, अभी ये रिसेंटली जारी किया गया था। छियालीसवें स्थान पर हम लोग हैं फोर्टी सिक्स पोजीशन पर डेमोक्रेसी इंडेक्स में, किसमें? डेमोक्रेसी इंडेक्स में। और इकतालीसवें स्थान पर है पेंशन इंडेक्स में, ग्लोबल पेंशन इंडेक्स में। सैंतीसवें स्थान पर, सैंतीसवें स्थान पर हैं आईएमडी की ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस इंडेक्स में। और फाइनली आठवें स्थान पर हैं जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में, जो कि जर्मन वॉच के द्वारा जारी किया गया है। किसके द्वारा? जर्मन वॉच के द्वारा। ध्यान रखिएगा, ये वाला जो था पर्यावरण पर, ये येल यूनिवर्सिटी ने जारी किया था, येल यूनिवर्सिटी ने जारी किया था, जो था पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक। और नीचे वाला जो पर्यावरण को लेकर के है, ये है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, इसको जर्मन वॉच जारी करती है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको सबको नोट डाउन कर लेना और नोट्स में अपने, देखो नोट्स सबसे ज़्यादा जरूरी है। भले से मैं कहता हूँ ई बुक लो परचेज करो, उससे आसानी हो जाती है, लेकिन ई बुक भी लो, उससे भी पढ़ाई करो, ठीक है, लेकिन ई बुक लेने के बाद भी आप अपनी नोट्स जरूर बनाओ, ठीक है। नोट्स अगर आप बनाते हो ना तो नोट्स ही एग्जाम का सच्चा साथी होता है। ये आप गोल्डन स्टेटमेंट है, इसको लिख कर रख लो कि नोट्स ही एग्जाम का सबसे सच्चा साथी होता है। बहुत कम समय में आपका बहुत बड़ा बड़ा चीज रिवाइज करा देता है, ठीक है। तो आप नोट्स जरूर बनाओ, अपना खुद का नोट्स जरूर बनाओ। ये जो बीच बीच में कुछ ट्रिक्स हुआ या कुछ अच्छी अच्छी चीजें जो बताई जाती हैं, उनको आप अपने नोट्स में ऐड करते चलो, वो एग्जाम टाइम में ना बहुत ज्यादा आपका समय बचाएंगे। ओके, चलिए आगे देखते हैं। अगला है, हाल ही में हॉकी इंडिया ने भारतीय पुरुष हॉकी टीम का मुख्य कोच किसे नियुक्त किया? तो मुख्य कोच दोस्तों भारतीय पुरुष हॉकी टीम के नियुक्त किए गए हैं क्रेग फुल्टन। क्रेग फुल्टन, यहाँ पर आप देख पाओगे आर्टिकल है टाइम्स ऑफ इंडिया का। क्रेग फुल्टन जो है ये अपॉइंट किए गए हैं नए chief coach of Indian men's hockey team. आपको पता होगा अभी पुरुष हॉकी का हुआ था विश्व कप, भारत ने ही आयोजन किया था और भारत उसमें खराब प्रदर्शन किया था, मतलब अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाया था। इस वजह से जो भारत के जो पुरुष हॉकी टीम के जो कोच थे ग्राहम रीड, उन्होंने इस्तीफा दे दिया था, ठीक है, इनको बताया भी था मैंने वीडियो में। तो फिर अब उनकी जगह पर, ग्राहम रीड की जगह पर क्रेग फुल्टन आए हैं, इनको नियुक्त किया गया है। इनके पास 25 सालों से ज्यादा का कोचिंग का अनुभव है, दक्षिण अफ्रीका के रहने वाले हैं और दक्षिण अफ्रीका के लिए ये 10 वर्षों के दौरान एक सौ पंचानवे कैप भी जीत चुके हैं।
आयरलैंड पुरुषों की राष्ट्रीय फील्ड हॉकी टीम के भी ये पूर्व कोच रह चुके हैं। अच्छा, ये चीज जरूर पूछा जाएगा, इसको मैं यहाँ पर नहीं लिखा हूँ, आप इसको लिख लो। अफ्रीका की ये रहने वाले हैं, ठीक है, आपसे ये पूछा जाएगा। दिलीप टर्की ये हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं। वैसे थोड़ा सा world कप की बात कर ले तो जो विश्व कप हुआ था अभी जनवरी में ही अभी आयोजित हुआ, जनवरी 2023 में, ठीक है, हॉकी का विश्व कप ओडिशा में आयोजित हुआ, भुवनेश्वर और राउरकेला दो सिटीज में हुआ। और इसके लिए एक स्टेडियम भी तैयार किया गया था, Birsa Munda international hockey stadium, जो कि भारत में भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम था। बाय द वे जीता कौन? जर्मनी। जर्मनी ने बेल्जियम को हरा करके जीत लिया खिताब इस बार का। 2018 में भी भारत ने ही मेजबानी की थी, उड़ीसा में ही वो भी आयोजित किया गया था। अब 2023 में भी उड़ीसा ने ही मेजबानी करी थी। ठीक, आगे देखते हैं। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहां पर सातवें अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन किया? तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने अभी भोपाल मध्य प्रदेश में सातवां अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन का उद्घाटन किया है। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाएंगे, मध्य प्रदेश के भोपाल में आयोजित किया गया है और ये तीन दिवसीय सम्मेलन है। पंद्रह से ज्यादा देश इसमें हिस्सा ले रहे हैं। पहली बार दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन हुआ था 2012 में। कहाँ पर हुआ था? सांची यूनिवर्सिटी में, मध्य प्रदेश में ही। और अभी पिछले ही आयोजन की बात करें तो अभी पिछला आयोजन 2021 में हुआ था, बिहार के राजगीर में, नालंदा जिले में पड़ता है, नालंदा यूनिवर्सिटी में ये हुआ था, ठीक है। और इस बार सातवां था, ये पिछले वाला छठवां था, ठीक है ना। मध्य प्रदेश के भोपाल में हुआ है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला है, हाल ही में किस राज्य ने अपना पहला मदर मिल्क बैंक स्थापित करने की घोषणा की? तो उत्तराखंड ने अनाउंस किया है कि वो अपना पहला मदर मिल्क बैंक स्थापित करेगा। यहाँ पर द इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है, in first Uttarakhand to set up mother milk bank. इस योजना के तहत दोस्तों स्तनपान कराने वाली जो महिलाएं हैं उनको दूध बैंक को दूध दान करने का, अपना दूध दान करने का एक ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो ये उन बच्चों के लिए आशा की किरण होगी जिन्हें माता प्रसव के दौरान मर जाती हैं, तो फिर नवजात शिशु रह जाते हैं, तो उनको माँ का दूध मिल सकेगा जिससे पोषक तत्व मिल सकेंगे। तो उत्तराखंड राज्य में पहला मदर मिल्क बैंक स्थापित किया जा रहा है। ये एक्शन तब लिया गया है जब 2021 में एक रिपोर्ट आई है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन की। इसमें यह बताया गया है कि 10 हिमालयी राज्यों में प्रति 1000 जो जीवित जो बच्चे होते हैं, यानी कि जो बच्चे जन्म लेते हैं, उनमें 27 की मौत हो जाती है। और ऐसे शिशु मृत्यु दर जो है उस मामले में उत्तराखंड है तीसरे स्थान पर। टॉप पर अरुणाचल प्रदेश है, उसके बाद मेघालय का स्थान आता है जहाँ पर शिशु मृत्यु दर सबसे ज्यादा है। तो आपसे ये भी पूछा जाएगा भारत में कौन सा राज्य है जो शिशु मृत्यु दर के मामले में शीर्ष पर है। उत्तराखंड के बारे में अगर बात करें तो देहरादून और गैरसैंण दो इसकी कैपिटल है। गैरसैंण ग्रीष्मकालीन यानी समर कैपिटल है, देहरादून विंटर कैपिटल है।
उत्तराखंड आपको यहाँ पर मैप में दिख जाएगा। ये 9 नवंबर सन 2000 को उत्तर प्रदेश से अलग हुआ था, तेरह जिलों के साथ। तेरह जिले अभी भी हैं। तब ये उत्तरांचल के नाम से हुआ था अलग, उत्तरांचल के नाम से आगे चल करके 2007 में इसका नाम किया गया उत्तराखंड। ठीक है, सीएम पुष्कर सिंह धामी हैं बीजेपी पार्टी से, गवर्नर हैं लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह। भीमताल, नैनी झील, सप्तऋषि कुंड, नैनीताल, सात ताल, माता ताल, राकस ताल, ये सभी यहाँ पर है। जिम कार्बेट नेशनल पार्क, जिसका नाम बदल करके रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया गया है, रामगंगा नेशनल पार्क कर दिया गया है, यहीं पर है। ये भारत का सबसे पुराना, सबसे पहला नेशनल पार्क है, 1936 में बना था। गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान, राजाजी नेशनल पार्क, ये सभी यहाँ पर है। और माना नीति लिपुलेख, ये दर्रे याद रखिएगा, माना नीति लिपुलेख ये यहीं पर है। ठीक है, इसके अलावा जिलों की संख्या तेरह, विधानसभा में सीटें सत्तर, लोकसभा में पांच, राज्यसभा में तीन है। अच्छा, कल आप लोग की रिक्वेस्ट आई थी कि आप सर विधानसभा सीटों को याद कराने की कोई वीडियो बना दीजिए। कोशिश करते हैं और कोशिश ये भी रहेगी जिससे आपको कॉन्सेप्चुअल समझ में आ जाए। ठीक है, ट्रिक वाइज या फिर कोई ऐसा निमोनिक्स या कोई तरीका मैं बना करके आपके सामने वीडियो प्रेजेंट करूंगा, जिससे भारत के जितने भी राज्य हैं एक ही वीडियो में सबके विधानसभा की सीटें एटलीस्ट आपको याद ही हो जाएं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब स्टैटिक gk की बात करते हैं। तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश के बीच में कौन सी नहर है? केपी नहर है। अफ्रीका की सबसे ऊंची चोटी का नाम माउंट किलिमंजारो है। सबसे ऊंची चोटी क्या होती है? मतलब जो सबसे पीक पर्वत होता है, जैसे एशिया में बात करें तो वह है माउंट एवरेस्ट, है ना, माउंट एवरेस्ट जो कि दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है। दूसरे नंबर पर कौन सी है? केटू है, गाडविन आस्टिन केटू जिसे कहते हैं हम लोग, पीओके में स्थित है। और तीसरी कौन सी है? तीसरे नंबर पर दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा, जो कि सिक्किम में है। कंचनजंगा सिक्किम में है। ये तीनों एशिया के भी टॉप थ्री हैं और दुनिया के भी टॉप थ्री हैं। बाकी लोग तो अभी बहुत छोटे छोटे हैं इनके सामने। ठीक है, तो ऐसे ही माउंट किलिमंजारो जो है वो अफ्रीका महाद्वीप की सर्वोच्च चोटी है। मरीन राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर है? ये गुजरात में है। विश्व आर्द्र भूमि दिवस दो फरवरी को मनाया जाता है, world wetland day. Ramsar convention हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में, बहुत बार बताया गया इसके बारे में। राज्यसभा में नामांकित प्रथम अभिनेत्री का नाम नरगिस दत्त थी। नरगिस दत्त संजय दत्त की मम्मी जी। नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष का क्या नाम है? अरविंद पनगड़िया। वर्तमान उपाध्यक्ष की अगर बात की जाए तो सुमन के बेरी हैं, सुमन के बेरी। अच्छा, अभी कुछ दिन पहले जो है, अभी कुछ दिन पहले चौथे सीईओ नियुक्त किए गए, ठीक है ना। पहले सीईओ कौन थे आप कमेंट करके मुझे बताओ। चौथे नंबर के सीईओ नियुक्त किए गए। देखो ये सुमन के बेरी जो है ये उपाध्यक्ष हैं तीसरे नंबर के। सीईओ की अगर बात की जाए तो चौथे नंबर के आ चुके हैं B V R Subrahmanyam, B V R Subrahmanyam, इनका नाम आप याद रखिएगा, चौथे नंबर के ये सीईओ हैं। आप मुझे कमेंट करके बताओ कि नीति आयोग के पहले सीईओ कौन थे, ठीक है। राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम का मुख्यालय नई दिल्ली में है।
यानी कि एनटीपीसी जिसे कहते हैं, national thermal power corporation. Rai नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? मध्य प्रदेश का, ठीक है। काला पानी विवाद भारत और नेपाल के बीच में है। उत्तर प्रदेश रेलवे का मुख्यालय जयपुर में है, उत्तर पश्चिम रेलवे का मुख्यालय सॉरी ये जयपुर में स्थित है। भारत में कितने रेलवे जोन हैं? टोटल है 18 रेलवे जोन। 18वां कौन सा है? साउथ कोस्टल रेलवे, जो कि है यहाँ पर विशाखापत्तनम में। आगे देखते हैं। अच्छा, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, वहां पर भी पीडीएफ वगैरह भेजी जाती है और अभी स्टैटिक gk की क्वेश्चंस भेजे गए हैं, टॉप 200 क्वेश्चंस, तो उसको आप जाकर के डाउनलोड कर लीजिए टेलीग्राम ग्रुप से। वैसे अगर आप हमारे ई बुक्स वगैरह लेना चाहते हैं तो MJT App से जाकर के ई बुक्स वगैरह ले सकते हैं। अगला, सिटी बैंक का रिटेल बिजनेस खुदरा व्यापार किस भारतीय बैंक में शामिल हुआ? तो सिटी बैंक का जो भारत में रिटेल बिजनेस है ना, इसको एक्सिस बैंक ने एक्वायर कर लिया है। ये रिपोर्ट हालांकि एक साल पहले की है, एक साल पहले ही अनाउंसमेंट कर दी जा चुकी थी, ठीक है। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, 30 मार्च 2022 को ही ये किया गया था अनाउंस, लेकिन अब से एक्विजिशन अब शुरू हो चुका है। मतलब सिटी बैंक का जो जो बोर्ड है वहां पर उतार करके बोर्ड एक्सिस बैंक का लग गया है। सिटी बैंक बहुत ही पुरानी बैंक है, तो ये भारत में जो इसका व्यापार था इसको बंद करने की घोषणा किया था पिछले साल, और ये भी कहा था कि अगर जो कोई इंटरेस्टेड हो तो मैं बेचने के लिए तैयार हूँ। तो एक्सिस बैंक ने 12,325 करोड़ में खरीदा था, तो तब से ये प्रोसेस चल रहा था और अब फाइनली ये प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। 1.6 बिलियन में एक्सिस बैंक ने इसको एक्वायर कर लिया है। इसकी भारत में है 35 ब्रांच सिटी बैंक की, ठीक है, ये यहाँ का नहीं है सिटी बैंक। तो इसने कंज्यूमर बैंकिंग बिजनेस जो है ये बंद करने की घोषणा की है। भारत में ये 1902 से काम कर रहा है। आगे देखते हैं एक्सिस बैंक के बारे में बाकी चीज़ें तो आप जानते ही हो, अमिताभ चौधरी इसके एमडी और सीईओ हैं। टाटा स्टील माइनिंग ने स्वच्छ ईंधन प्राप्त करने के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया? तो टाटा स्टील माइनिंग ने अभी गेल के साथ, gas authority of India limited के साथ समझौता किया है स्वच्छ ईंधन प्राप्त करने के लिए। एक्चुअली में टाटा स्टील जो है ये माइनिंग कर रही है, कहाँ पर? उड़ीसा में, उड़ीसा के कटक जिले के अथगढ़ में। तो इसको माइनिंग में जरूरत पड़ रही है प्राकृतिक गैस की, तो ये प्राकृतिक गैस लेने के लिए गेल इंडिया के साथ समझौता किया है, क्योंकि गेल इंडिया का गुजरात से अथगढ़ तक जहां पर ये इसका माइनिंग चल रहा है वहां तक पाइपलाइन है, और इस पाइपलाइन के थ्रू ये प्राकृतिक गैस प्रोवाइड करेगा इनको, ठीक है, टाटा स्टील को, तो जिससे टाटा स्टील माइनिंग कर सकेगा। इसी के लिए ये डील हुई है। गेल की बात करें तो gas authority of India limited होता है फुल फॉर्म, उन्नीस सौ चौरासी में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। आगे एक महारत्न कंपनी है वो। अगला, खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहां से इंडिया एट 2047 शुभारंभ किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में इन्होंने पंजाब में इंडिया एट 2047 का उद्घाटन किया है। ये एक कैंपेन है एक प्रकार से, जिसे युवा उत्सव इंडिया एट 2040 कहा जा रहा है। तो रोपड़ में गुजरात, पंजाब में ये शुरू किया गया है, ठीक है।
इसका उद्देश्य ये होगा कि दो हज़ार सैंतालीस तक, जो कि भारत का ये अमृत काल चल रहा है, ठीक है, दो हज़ार सैंतालीस में हम लोग सौ वर्ष कंप्लीट कर लेंगे आज़ादी के, तो उन तक युवा शक्ति को बढ़ावा दिया जाए। तो इसीलिए इसका पहला चरण अभी इकतीस मार्च से शुरू होने जा रहा है पूरे भारत के 150 जिलों में, और ये पंजाब के रोपड़ से शुरुआत होगा इसका, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में तेरहवीं शताब्दी के मंदिर की खोज हुई? तो अभी आंध्र प्रदेश में तेरहवीं शताब्दी के मंदिर की खोज की गई है। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, थर्टीन सेंचुरी का ये टेम्पल डिस्कवर किया गया है। तो आपसे यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनेगा, आपसे पूछा जाएगा कि वो जो तेरहवीं शताब्दी का अभी मंदिर खोजा गया है वो किस वंश के शासकों के द्वारा बनवाया गया था, ठीक है ना, या फिर आ, किस भगवान, किस देवी देवता को समर्पित था। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे पूरा डिटेल है। ये कडपा जिले में, आंध्र प्रदेश के कडपा जिले के पुष्पगिरी क्षेत्र में पाया गया है। तेरहवीं शताब्दी के मंदिर की खोज हुई है और ये दुर्गा मंदिर वहां पर एक प्रसिद्ध पुष्पगिरी क्षेत्र में दुर्गा मंदिर है, उसके उत्तर प्रदेश, उत्तर पूर्व में ये एक मंदिर है, हिंदू मंदिर है, ठीक है। यहाँ पर बताया जा रहा है ये तेरहवीं शताब्दी में कायस्थ राजाओं के द्वारा बनाया गया था और कायस्थ राजा जो थे ये काकतीय वंश के शासकों के तहत आते थे, ठीक है, और इनकी राजधानी वल्लूर हुआ करती थी। तो इन्हीं के द्वारा ये मंदिर बनवाया गया था जिसकी खोज अभी हुई है। वैसे ये जो पहाड़ी है, जो पुष्पगिरी क्षेत्र है, इसे पुष्पांचल के नाम से जाना जाता है और यहाँ पर हिंदू देवी देवताओं के कई सारे मूर्तियां, कई सारे मंदिर हैं और इस क्षेत्र को हरिहर क्षेत्र भी कहा जाता है। अगला है, हाल ही में किस नागरिक सम्मान से सम्मानित चंद्रशेखर दास गुप्ता जी का निधन हो गया? चंद्रशेखर दास गुप्ता जी ये वरिष्ठ राजनयिक थे और इनको पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। इनका अभी निधन हो गया है। यहाँ पर आप आर्टिकल देख पाओगे, former diplomat Padma Bhushan awardee Chandrashekhar Das Gupta is no more. ये उन्नीस सौ बासठ में आईएफएस शामिल हुए थे, आईएफएस के रूप में इंडियन फॉरेन सर्विसेज को ज्वाइन किए थे और उसके बाद ये Singapore, Tanzania, China, Belgium, Luxembourg, United Nation में ये कई जगहों पर भारत के उच्चायुक्त और राजदूत के रूप में सेवा दे चुके थे। दो हज़ार आठ में सिविल सर्विसेज के लिए इनको तीसरे सर्वोच्च नागरिक सम्मान पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। इन्होंने दो महत्वपूर्ण पुस्तकें भी लिखी, एक तो कश्मीर में युद्ध और कूटनीति पर और एक भारत और बांग्लादेश मुक्ति युद्ध। दो पुस्तकें इनके द्वारा लिखी गई है। तो चंद्रशेखर दास गुप्ता, इनका निधन हो गया है। ये टॉप टेन क्वेश्चन थे आज की वीडियो से, जिनका आपने किया बेहतरीन तरीके से अध्ययन। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक और शेयर कीजिए। कल मैंने आपसे पूछा था सबसे ज्यादा एशियाई शेर कहाँ पाए जाते हैं, तो वो गिर नेशनल पार्क में पाए जाते हैं। भारत के कितने राज्यों में विधान परिषद है, तो छह में है। और इसके लिए ट्रिक आपको बताया गया था कुंबाट। कुंबाट, कुंबाट मतलब क्या? कुंबाट मतलब कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, आंध्र प्रदेश और तेलंगाना, ठीक है, याद रखना इंपॉर्टेंट है ये। ये छह राज्यों में ही विधान परिषद है, लेजिस्लेटिव काउंसिल है।
माइंड मास्टर निम्न में से किस खिलाड़ी से संबंधित है, ये आपको आज बताना है। इसके अलावा उन्नीस सौ तिरासी में यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में किसे शामिल किया गया था, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। इसकी क्विज और पीडीएफ आपको mjt App पर मिल जाएगी, वहाँ से आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। MJT app Google Play Store से डाउनलोड करो, वहीं पर आपको पीडीएफ और भी बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।